नमस्कार मैं मिनाक्षियादा उस्वागत आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे और आज की हमारी रेस्पी है जीरा आलू तो चलिए शुरू करते हैं आज की टेस्टी रेसपी यहां पर मैंने लिए हैं छै उबले हुए आलू इनका हम चिलका उतार लेंगे और इने काट करके हम तयार कर लेंगे कड़ाई में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे तो इसमें मैंने एड कर दिया है एक चम्मच जीरा अब हम इसमें डाल देंगे यह कटा हुआ लैसून कर लिए जिसको मैंने कट कर लिया है और साथी में डाल देंगे यह दो हरी मिर्ची एक तिहाई चम्मच नमक एक तिहाई चम्मच ही हल्दी आधी चम्मच सूखा धनिया और एक चम्मच का आठवा हिस्सा लाल मिर्च एक बार इसको मिक्स कर देते हैं और अब हम इसमें डाल देंगे हमारे तुबले हुए आलू इसको मिक्स कर देंगे आप चाहे तो इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हुए आप हम इसको मिक्स कर देंगे आप चाहें तो इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हुए कर देंगे के लिए धक करके पकाएंगे ताकि यह मसाला सारा अलू के अंदर चला जाए गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखनी है दो मिनिट हो चुके हैं गैस को हम ओफ कर देते हैं और अब हमारी सबजी शर्व करेंगे तैयार है टेस्टी जीरा आलू बनकर तो आप लोग भी बनाईए अपने घर पे यह टेस्टी रेसपी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नत भूलेगा और साथी में दबाईए बेल आइकन ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो उन्हें कीजिए लाइक को शेयर और केमेंट्स करके मुझे बताएं कि आप सबको मेरे रेसपी कैसी लगी Thank you